नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से हमारे Acharya jagendra Mishra चैनल पर। दोस्तों, आज हम बात करेंगे आज के मिथुन राशि के दैनिक राशिफल के बारे में, लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं आज के पंचांग के बारे में। 7 मई 2023 रविवार का दिन है और ज्येष्ठ मास के कृष्ण पक्ष आज द्वितीय तिथि है। नक्षत्र है आज अनुराधा। अभिजीत मुहूर्त आज दोपहर ग्यारह बज के सैंतीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बज के अड़तीस मिनट तक रहेगा। सूर्य उदय होगा सुबह प्रातः पाँच बजकर चौंतीस मिनट पे। चंद्रमा की आज स्थिति रहने वाली है। चंद्रमा गोचर कर रहे हैं वृश्चिक राशि पे। आज का जो अशुभ समय होगा तकरीबन होगा दोपहर एक बजकर तीन मिनट से लेकर दोपहर दो बजकर दस मिनट तक रहेगा। इस अशुभ समय में कोई भी शुभ और नए कार्य की शुरुआत ना करें तो विघ्न बाधाएं आ सकती है। अब बात करते हैं आज के मिथुन राशि के दैनिक राशिफल की और यह प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। मिथुन राशि के जातकों आज कई बड़े गुड न्यूज मिलेंगे। धन आने के प्रबल योग बन रहे हैं आज के दिन। आज नौकरी में प्रमोशन के साथ साथ सैलरी में वृद्धि होगी। अगर पहले से कहीं पर निवेश किया हुआ है तो मिथुन राशि को आज आपको दुगना धन लाभ हो सकता है। आपके कार्य क्षेत्र में पहले से कहीं ज़्यादा बेहतर मुनाफा देखने को मिलेगा। अभी तक अगर कोई कार्य रुका हुआ था, पेंडिंग था, तो उसे पूरा करने का प्रयास करते नजर आएंगे। धन संपत्ति का लाभ होगा, कारोबार का विस्तार होगा, महत्वपूर्ण सफलताएं प्राप्त होंगी। लंबे समय से पेंडिंग कामों को पूरा करेंगे। जो कार्य अभी तक नहीं बन पा रहे थे वो कार्य बनेंगे। धन की स्थिति अच्छी रहेगी, कारोबार का विस्तार होगा, कुछ महत्वपूर्ण यानी कि अवसर प्राप्त हो सकते हैं। लंबे समय से पेंडिंग कामों को पूरा करेंगे और रुके हुए तमाम कार्य पूरे होंगे। साथ ही रुका हुआ, फंसा हुआ, अटका हुआ धन भी वापस आएगा। आज के दिन मिथुन राशि को बहुत अच्छे अवसर प्राप्त होंगे। मिथुन राशि को आज विदेश जाने के योग बन रहे हैं। आज आप घूमते फिरते नजर आएंगे, मौज मस्ती करते नजर आएंगे पार्टनर के साथ, जीवन साथी के साथ। आज आपको उच्च अधिकारियों का सपोर्ट प्राप्त होता हुआ नजर आएगा। साथ ही बता दें कि आज पद, प्रतिष्ठा, मान सम्मान सब कुछ मिलेगा। समाज में, करियर में, हर जगह आपको लाभ होगा। धन के प्रबल योग बनेंगे, धन के स्रोत नजर आएंगे, विदेश से धन आएगा। जो लोग नौकरी की तलाश कर रहे हैं, जिनके लिए नौकरी मिलना काफ़ी असंभव था, आज के दिन उन्हें यानी कि बेहतर लाभ देखने को और शुभ समाचार मिलेगा। आज आपके अपने हुनर का प्रदर्शन करने का लाभ मिलेगा। स्टूडेंट हैं, विद्यार्थी हैं, तो किसी बड़े संस्था में दाखिला लेना चाहते हैं तो आज के दिन बहुत अच्छा अवसर है। आज आप बड़े यानी कि संस्था पर दाखिला ले सकते हैं। तो आज के दिन बहुत ही अच्छा रहने वाला है। साथ ही साथ बता दें कि जो कुछ समस्याएँ थी, चाहे वो सहकर्मियों को लेकर हो, जो आपके साथ स्टाफ के साथ हो या उच्च अधिकारियों को लेकर हो, वो दूर होंगी। बिज़नेस व्यापार में भी आप तरक्की करेंगे, बिज़नेस व्यापार का विस्तार करेंगे। साथ ही बता दें कि जो अविवाहित जातक है, जिनका विवाह अभी तक नहीं हुआ, वो उनके विवाह के रिश्ते तय होंगे और जिनके ऑलरेडी पहले से विवाह तय हैं, वो वैवाहिक जीवन में बनते नज़र आएँगे। तो शुभ मंगल कार्य भी होंगे, घर में धार्मिक अनुष्ठान भी होंगे और शुभ फलों की प्राप्ति होगी। आज आपके घर में खुशियों का वातावरण देखने को मिलेगा। कई महत्वपूर्ण कार्य बनेंगे, अधूरे कार्यों को पूरा करेंगे, मनचाही सफलताएँ प्राप्त होंगी। कारोबार को लेकर चली आ रही चिंताएँ दूर होंगी। बड़े इनकम बन सकते हैं, बड़े इनकम में फ़ायदा हो सकता है। लाभ के योग बने रहेंगे, कुछ महत्वपूर्ण यानी कि सफलताएँ प्राप्त होंगी। लंबे समय से पेंडिंग कामों को पूरा करेंगे। घर परिवार का आज सपोर्ट मिलता हुआ नज़र आएगा। आज आपकी इनकम तेज़ी से बढ़ती नज़र आएगी। कुछ महत्वपूर्ण सफलताएँ प्राप्त होंगी। लंबे समय से पेंडिंग कामों को पूरा करेंगे, जो कार्य अभी तक नहीं बने वो कार्य बनेंगे। साथ ही इनकम बढ़ेगी तेज़ी से। इनकम में आपको ज़बरदस्त लाभ देखने को मिलेगा। कुछ ऐसे कार्य भी पूरे होंगे जो काफ़ी समय से नहीं बन पा रहे थे। महत्वपूर्ण सफलताएँ प्राप्त होंगी। कार्य क्षेत्र को लेकर चली आ रही परेशानियाँ दूर होगी। बड़े इनकम आपको मिल सकते हैं, लाभ के योग बन सकते हैं। कुछ ऐसे कार्य पूरे होंगे जो काफ़ी समय से नहीं बन पा रहे थे तो आज के दिन बहुत ही अच्छे अवसर प्राप्त हो रहे हैं। आज आप खुशी से यानी कि झूमते नज़र आएँगे। कई प्रमुख कार्य बनेंगे, कई अच्छे वातावरण में आज आपको लाभ भी देखने को मिलेगा। आज शुभ परिणाम भी देखने को मिलेंगे। बता दें कि भागदौड़ में व्यस्त रहेंगे। आज सरकारी संगठन से लाभ होगा। सरकारी परियोजना से आपको बेहतर लाभ होगा। प्यार और रोमांस के फूल खेलते नज़र आएँगे। आज आपको पार्टनर के साथ कहीं घूमने फिरने का मौका मिलेगा। कोर्ट कचहरी के मामले में विजय प्राप्त होगी। साथ ही विरोधियों को मात दे पाएँगे, प्रतिद्वंदियों को पीछे कर पाएँगे और आज जीवन साथी से संतान को लेकर आज बड़े गुड न्यूज़ प्राप्त हो सकते हैं। आज आपको बड़े भाई बहनों का सहयोग प्राप्त होता हुआ नज़र आएगा और साथ ही कई प्रकार की जो समस्याएँ थी, वो समस्याओं से आज यानी कि छुटकारा पाएँगे, बड़े अवसर प्राप्त होंगे। बता दें कि आज एग्रेसिव ना रहें, क्योंकि आज किस्मत के साथ मिलेगा, क्रोध में आकर, आवेश में आकर कोई भी गलत निर्णय ना ले। आज ईगो बिल्कुल ना दिखाएँ और आज आपको सबके साथ मिलजुल कर काम करने की ज़रूरत है। कट वचन बोलने से बचना होगा, चाहे करियर हो या फिर बिज़नेस व्यापार हो या फिर घरेलू जीवन हो, क्योंकि यहाँ पर आपको नुकसान झेलना पड़ सकता है। आज आपको यानी कि किसी खास मित्र, चाहे वो महिला हो या फिर पुरुष हो, उससे आपको सहयोग की प्राप्ति होगी, उसके द्वारा आपको बड़े प्रोजेक्ट मिल सकते हैं, किसी खास मित्र या महिला के द्वारा। इस इसलिए आज आपको थोड़ा सा बहुत ध्यान भी देना होगा। किसी को उधार कर्जा हालाँकि आप ना दें और पुराने ऋण कर्ज अगर आप दिए थे और आज उसे प्रयास करेंगे तो मिलता नजर आएगा। साथ ही बता दें कि आज क्रोध पर नियंत्रण बनाए रखना होगा, सहकर्मियों का भरपूर साथ मिलेगा। कार्यस्थल पर वातावरण आपके लिए बहुत ही शुभ रहने वाला है। पदोन्नति हो सकती है आज, वेतन में अथवा वृद्धि हो सकती है।
जमीन जायदाद को लेकर चल रही समस्याएं सुलझेंगी। पुरानी जमीन प्रॉपर्टी बेच पाएंगे जो काफ़ी दिनों से नहीं बेच पा रहे थे, तो आज के दिन बहुत अच्छा रहेगा। और उच्च अधिकारियों को सपोर्ट प्राप्त होगा। सेहत को लेकर थोड़ी चिंताएं हो सकती हैं, थोड़ा सा आपको ध्यान रखना होगा। सेहत को लेकर थोड़े से आपको बदलाव दिखाई देंगे, तो खान पीन की चीज़ों में ध्यान रखें। जैसे कि मौसमी समस्याएं, जैसे कि मौसमी बुखार वगैरह या फिर कुछ भी समस्याएं आपको परेशान कर सकती है। पेट से संबंधित, हृदय रोग से संबंधित, जिनको पुरानी बीमारी है उनको बहुत सावधानी बरतने की ज़रूरत है, ये सलाह दी जाती है। तो आज यानी कि कुल मिलाकर कहा जाए तो आर्थिक नुकसान से थोड़ा बचना भी होगा और आज आपको अपने घर के बड़े लोगों से सहयोग प्राप्त होगा, माता पिता का सहयोग प्राप्त होगा। माता के स्वास्थ्य में थोड़े थोड़े धीरे धीरे सुधार होगा। विदेश जाने के प्रबल योग बन रहे हैं, विदेश जा सकते हैं, विदेश के लिए अच्छे योग बन रहे हैं। साथ ही बता दें कि हॉस्पिटलाइज खर्च भी बढ़ेंगे। घर के किसी सदस्य से जीवन साथी का भरपूर साथ मिलेगा, जीवन साथी के साथ कंधे से कंधे मिलाकर चलेंगे और संतान से गुड न्यूज प्राप्त होगी। संतान आपके घर में एक नन्हे से मेहमान का आगमन होगा। प्रेम जीवन में खुशियाँ, लव लाइफ भी अच्छी रहेगी। हर जगह आज आपको लाभ देखने को मिलेगा। हर कामों में आपको कामयाबी प्राप्त होगी। कुछ महत्वपूर्ण कार्य बनेंगे, जो कार्य काफ़ी समय से नहीं बन पा रहे थे वो भी कार्य बनेंगे। आज आपकी कई प्रकार की इनकम जो अभी तक नहीं बन पा रही थी, महत्वपूर्ण सफलताएं भी प्राप्त होंगी, अच्छे अवसर प्राप्त होंगे। जो कुछ भी समस्या थी, जो कुछ भी परेशानियां थी, आज के दिन दूर होगी। बड़े लाभ बनेंगे, बड़े इनकम बढ़ेंगे, कुछ अच्छे महत्वपूर्ण सफलताएं प्राप्त होंगी। कारोबार को लेकर अच्छे निर्णय हो सकते हैं, कुछ अच्छे अवसर प्राप्त होंगे। जो कुछ भी समस्याएं थी, जो कुछ भी दिक्कतें थी, आज के दिन दूर होंगी। बड़े अवसर आपको प्राप्त हो सकते हैं। आज आपका शुभ रंग रहेगा यहाँ पर नीला, भाग्य साथ निवार आपका तकरीबन 79%। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें, शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। जय शनिदेव।